नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ और सज्जनों वृश्चिक राशि वालों के लिए ये नवंबर का महीना कैसा रहने वाला है, क्या इसमें सुख दुख हमारे सामने आएंगे, क्या क्या हमें अपनी जो है बचाव पक्ष के अंदर कार्य करने हैं। तो अगर स्वास्थ्य की बात करें तो बुध आपके लग्न के अंदर यानी आपकी राशि के अंदर बैठे हुए हैं। चतुरतापूर्ण, विवेकपूर्ण, आप व्यवहार से बहुत कुछ रुके हुए कार्य इस समय पर आप पूर्ण कर लेंगे, स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। अगर हम बात करें आपके धन और कुटुंब की, तो धन और कुटुंब के अंदर आपके यहाँ शुक्र विद्यमान है। शुक्र एक शुभ ग्रह है। धन में, कुटुंब में, घर में कोई ना कोई प्रसाधन का सामान खरीदा जाएगा और कोई भी उत्सव मनाया जा सकता है। किसी न किसी प्रकार का कोई नए व्यक्ति का आगमन इस समय पर हो सकता है। अगर हम बात करें आपके सुख की, यश की और भूमि, भवन, वाहन संबंधी अगर वार्ता करें तो इसके अंदर आपको लाभ होगा। कोई भूमि खरीदी जा सकती है, वाहन खरीदा जा सकता है, यश प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी। अगर हम बात करें विद्या संतान की, तो इसके अंदर भी आपको अच्छे जो है परिणाम इस समय पर मिलेंगे, क्योंकि यहाँ का मालिक बृहस्पति केंद्र के अंदर बैठा हुआ है। ऋण, रोग और शत्रु, इनका जो मालिक है वो आपके भाग्य स्थान में है। तो कर्जे भी आपके कम होंगे, शत्रु भी कम होंगे और अदालती कोई मामला होगा तो वो सुलझेगा। और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के अंदर यहाँ पर बृहस्पति आपके बैठे हुए हैं, नया संजोग बनाएंगे, पति पत्नी में अच्छा मेल रखेंगे, धार्मिक भावनाएं बनी रहेंगी और कोई नया संबंध आपका जो है हो सकता है। स्वास्थ्य संबंधी बात करें तो स्वास्थ्य जो है ये उसका मालिक बुध है आपका, जो लग्न के अंदर है, तो हल्का फुल्का कोई ना कोई स्वास्थ्य में नरमा गर्मी चल सकती है। लेकिन भाग्य संबंधी अगर बात तो भाग्य स्थान पर नीच का मंगल वहां पर बैठा हुआ है और वो नीच के मंगल की स्थिति जो है वो ठीक नहीं है, अर्थात बढ़ते हुए भाग्य में कहीं ना कहीं कोई ना कोई जो है अवरोध यहाँ पर आ सकता है। कर्म के अंदर व्यापारी अगर हैं तो ध्यान रखिएगा, इसके अंदर किसी न किसी प्रकार का लॉस हो सकता है, राजकीय परेशानियां आ सकती, जैसे कोई बड़ा बिजनेसमैन है, कोई इनकम टैक्स की, ईडी की कोई जो है परेशानी सामने आए तो उसके प्रति आपको सावधान रहना होगा। बाकी लाभ की अगर बात करें तो लाभ अच्छा होगा और अगर खर्चों की बात करें तो शुभ कार्यों के अंदर आपके खर्च होंगे। अब हम आपको दैनिक राशिफल देने की जो है प्रयास कर रहे हैं, तो दैनिक राशिफल में यहाँ एक और दो तारीख, ये आपके एक और दो तारीख ये आपके लिए खर्चों के लिए ठीक नहीं, कहीं भी इन्वेस्टमेंट आप ना करें। लेकिन तीन चार पाँच छह सात आठ नौ तारीख ये आपके लिए then लेन, घर के अंदर आमोद प्रमोद, घर में उत्सव, हर प्रकार की खुशी, यश, प्रतिष्ठा इस समय पर जो है आपकी बढ़ेगी। दस ग्यारह तारीख इसमें आपको किसी न किसी प्रकार की चिंता व्याप सकती है, तो उसका जो है ख्याल रखें। बारह तेरह तारीख में पढ़ने वालों के लिए बहुत सुंदर सुखद रहेगी, अच्छा लाभ देने वाली है। लेकिन चौदह पंद्रह तारीख के अंदर आपको जो है सावधान रहना होगा, आपके व्यवहार के द्वारा, आपकी वाणी के द्वारा कहीं ना कहीं कोई ना कोई विवाद उपस्थित हो सकता है, तो उसका आपको ख्याल रखना होगा। 16-17 तारीख दैनिक जीवन के व्यापार में पति पत्नी के बीच अच्छे ताल्लुक, अच्छे संबंध, अच्छा व्यवहार रहेगा। और 18-19 तारीख ये आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है, इसका आप ध्यान रखिएगा। बाकी 18 तारीख के बाद, 18-19 के बाद 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ये 8 दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं। पूरे महीने के रुके हुए कार्य जितने भी हैं या पहले के रुके हुए कार्य हैं वो इस समय पर संपन्न हो सकते हैं। प्रमोशन हो सकता है, कोई नई नियुक्ति जो है आपकी हो सकती है। लेकिन एक बात का ख्याल रहे, आपको 7 और 28 29 तारीख में खर्चों के ऊपर कंट्रोल करना होगा, कहीं देन लेन ना करें, इन्वेस्टमेंट ना करें। और बाकी 30 तारीख आपके लिए बहुत सुंदर रहेगी। तो ये जानकारियां मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और जो भी आप लाभ उठाना चाहते हैं वो लाभ उठाएं। लेकिन एक बात का ध्यान रहे, जन्म की तारीख, जन्म का सन, जन्म का समय, जन्म का स्थान, ये आपका प्रॉपर होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो हम आपकी कोई सेवा नहीं कर पाएंगे। नमस्कार।